हेलो एवरीवन, और आज हम समरी करने जा रहे हैं a.k. ramanujan की popular poem elements of composition. ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड बट इम्पॉर्टेंट पोएमों में से एक है, तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं इजी तरीके से आपको अच्छे से ये समझा सकूँ। इस पोएम में जो हमारे पोइट हैं वो एनालाइज कर रहे हैं उन एलिमेंट्स के बारे में, उन चीज़ों के बारे में जिन्होंने हमें और हमारे आसपास के अदर ह्यूमन बींग्स को बनाया है। पोइट कहते हैं कि वो उन नॉर्मल चीज़ों से मिलकर बने हैं जिनसे सभी लोग मिलकर बने होते हैं, जैसे कि उनकी मदर का एग और फादर का सीड। और ये जो उनकी मदर का एग है, फादर का सीड है, जब और इनके आसपास जो चीज़ें हैं जैसे कि एयर, वाटर, फायर, अर्थ, इन सभी एलिमेंट्स की मौजूदगी में उनका निर्माण हुआ, वो बने, जैसे कि सभी लोग बनते हैं, सारे इंसान, सारे जीव जंतु। और वो कहते हैं कि इन सभी चीज़ों की मौजूदगी से वो एक मलबरी मास बन गए। यहाँ पर मलबरी मास का मतलब है एम्ब्रियो, क्योंकि एम्ब्रियो में भी उसी तरह के क्लस्टर्स पाए जाते हैं जैसे मलबरी की बेरीज में। और फिर वो कहते हैं कि ये जो मास था, यानी कि जो एम्ब्रियो था, वो बाद में कैल्शियम, गोल्ड, मैग्नीशियम जैसे एलिमेंट्स की मदद से एक चैटरिंग सेल्फ में बदल गया। यहाँ पर पोइट ने कहा चैटरिंग सेल्फ में बदल गया। चैटरिंग सेल्फ से मतलब होता है एक ऐसे चीज़ में बदल गया कि जिसे हमेशा बोलने की, कुछ करने की, हमेशा कुछ करने की, बातें करने की चाहत रहती ही है। फिर ये जो उसकी चैटरिंग सेल्फ है वो काफ़ी चीज़ों में उलझ गई। तो ये जो चैटरिंग सेल्फ है ये किन चीज़ों में उलझ गई? कॉन्सेप्ट्स लाइक प्यार में, जो कि हम सभी करते हैं, वर्क में, क्योंकि हम सब अपनी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं कामों में उलझे रह जाते हैं, और स्कैरी ड्रीम्स में और थॉट्स में जो हम सभी को आते हैं और हम इन सब में फंस कर रह जाते हैं। फिर राइटर कहता है कि इस चैटरिंग सेल्फ के पास दो आंखें हैं जो कि मूव करती हैं और हमेशा चीज़ों को देखती रहती हैं। और राइटर कहते हैं कि आयरॉनिकल बात तो ये है कि ये जो मूविंग आंखें हैं जो मूव करती हैं, चीज़ों को देखती हैं और देखती हैं स्टेशनरी चीज़ों को जो मूव नहीं करती, जैसे कि स्टोनहेंज या फिर चेरी ट्री। राइटर अब और चीज़ों के बारे में बात करते हैं जो इस चैटरिंग सेल्फ में वक्त के साथ जुड़ती जाती हैं, जैसे कि वो शेडोज़ इसमें शामिल हैं जिन्हें उनके अंकल अपनी फिंगर्स की मदद से बनाया करते थे और बच्चों को राजा रानी की कहानियाँ सुनाया करते थे। या फिर वो डर भी इस चैटरिंग सेल्फ में शामिल हो जाता है जो उनकी सिस्टर के फेस पर था जब उसकी शादी होने वाली थी। पोइट का यहाँ कहने का मतलब है कि हमारी जो स्पेसिफिक मेमोरीज होती हैं वही बाद में हमारी आइडेंटिटी भी बन जाती है, हमारा हिस्सा भी बन जाता है। अब एक अब पोइट अपने एक फ्रेंड का जिक्र करता है जो अपने वॉलेट में एक मैप की तस्वीर रखता है, यानी कि एक मैप है छोटा सा, उसे अपने वॉलेट में रखता है और वो उस मैप को वॉलेट के उस जगह पर रखता है जहाँ अक्सर लोग पासपोर्ट साइज फोटोज़ या अपने लव्ड वंस की फ़ोटो लगाते हैं।
इसका मतलब ये है कि ये जो मैप है उसके फ्रेंड के लिए बहुत ज़्यादा कीमती है, तभी तो वो उस जगह पर लगाया हुआ है। फिर पोइट हमें बताता है कि ये जो मैप है वो एक ऐसी जगह का है जहाँ वो फ्रेंड कभी गया भी नहीं है और हो सकता है कि वो प्लेस अब वहाँ हो भी नहीं, वो रियोन्ड हो गया हो। पोइट ने ये जो इंसिडेंट उसके फ्रेंड का और मैप का यहाँ पर छेड़ा है वो ये दर्शाने के लिए, ये बताने के लिए किया है कैसे हमारी जो चैटरिंग सेल्फ है, हमारी जो बॉडी है, हम उन चीज़ों से कनेक्ट हो जाते हैं जहाँ शायद हम कभी गए भी नहीं हैं या जो हमारे आसपास भी नहीं है, पर फिर भी हम उनसे कनेक्टेड फील करते हैं, उनसे कनेक्ट हो जाते हैं। और ये जो कनेक्शन है ये हमें शेप करता है। पोइट कहता है कि ये सभी चीज़ों के साथ साथ और चीज़ों को भी हमारे चैटरिंग सेल्फ से जोड़ा जाए, जैसे कि वो लेप्रोसी के पेशेंट्स जो पोइट ने मदुरई में देखे, मेल्स, फीमेल्स, मैरिड और बच्चों के साथ जिनका फेस नॉर्मल लोगों से काफ़ी अलग दिखता है। उनका फेस लायन फेस जैसा लगता है और उनके हाथ ऐसे लगते हैं जैसे क्रैब्स के हाथ हों। यहाँ पर पोइट लेप्रोसी पेशेंट्स के डिफॉर्मिटी और उनके पेन के बारे में बात कर रहा है। और पोइट कहता है कि मैंने ऐसे ही कई लेप्रोसी पेशेंट्स को उन पिलर्स के पास खड़े देखा है जो पिलर्स सुंदर डांस करने वाली डांसर्स के और गॉडेसेस के थे। यहाँ जो इमेज दी गई है पोइट के द्वारा वो ब्यूटी और पेन के बीच की कॉन्ट्रास्ट करने वाली इमेज है। पर इसकी मदद से पोइट हमें ये समझाने की कोशिश कर रहा है कि ये जो हमारा एक्सटर्नल वर्ल्ड है, यहाँ पेन है, ब्यूटी है, सॉरोज है, कई तरह की चीज़ें हैं और ये सब चीज़ें मिलकर हमारा व्यू, हमारा परसेप्शन को शेप करने में मदद करती है। और यही सब एलिमेंट ऑफ कंपोजिशन भी है। भले ही वो इमेज हमने एक सेकंड देखी हो, भले ही वो क्षण हमने एक पल दिया हो, ये सब हमारे जीवन को शेप करने में काफ़ी मदद करता है। पोइट आगे कहता है I pass through them and they pass through me. इस लाइन से पोइट दर्शाना चाहता है कि वो सभी घटनाएँ और लोग जो उसके जीवन में आए, और पोइट बताना चाहता है कि उनका भी अपना अपना परसेप्शन है और उनकी भी अपने अपने जीवन है और पोइट का भी अपना जीवन और परसेप्शन है, इनका आपस में कोई रिलेशन नहीं, फिर भी वो एक दूसरे से पास होते हैं। आगे पोइट कहता है taking and leaving, affection, seeds, skeleton. Poet कहता है कि ये सारे लोग जिनसे हम पास होते हैं, ये सारे लोग लाइफ शेयर करते हैं, इमोशंस शेयर करते हैं, मेमोरीज शेयर करते हैं। और इसी तरीके से जो हर व्यक्ति का अपना जो एग्जिस्टेंस है वो इंटर रिलेटेड एग्जिस्टेंस बन जाता है। हमारे आसपास के लोगों की लाइफ का असर हम पर पड़ता है। अब पोइट शेयर्ड एग्जिस्टेंस की थीम को टाइम से जोड़ता है। मिलियंस ऑफ फॉसिल्स वो हैं जो उन इंसेक्ट्स के हैं जिनकी लाइफ एक दिन से भी कम थी, फिर भी उनका एग्जिस्टेंस आज भी हमारे साथ है।
और जो मे फ्लाइज का बॉडी प्रिंट होते हैं, पोइट उनकी बात करता है और उसे ज्वाइन करता है एक ऐसी अनकम्प्लीट स्टोरी से जो पोइट ने ट्रेन में सुनी थी और वो आधी सुन पाया था। वो स्टोरी एक आधे मैन की थी जो अपना आधा हाफ ढूंढ रहा था। वो कंप्लीट फील करने की कोशिश कर रहा था एवर फ्लीइंग लाइफ में, यानी कि हमेशा बहती रहने वाली ज़िंदगी में। वो एक ऐसी जगह में था जहाँ जंगल थे टाइगर्स से भरे हुए और रिवर्स थी जिनमें हाइसिंथ के फ्लावर्स और क्रोकोडाइल्स थे। पोइट को बस आधी ही स्टोरी पता है। पोइट इन दोनों चीज़ों का एग्जाम्पल लेकर ये बताने की कोशिश कर रहा है कि कैसे कई सारी चीज़ें होती हैं जो हमारे दिमाग में आधी ही रहती हैं और शायद हम लाइफ के बढ़ने के साथ, एक्सपीरियंस के साथ वह भी भूल जाते हैं और भूल जाएंगे। इधर वापस से पोइट ब्यूटी के साथ पेन की इमेजरी को शो कर रहा है, जैसे कि जो रिवर है उसमें हाइसिंथ के फ्लावर्स भी हैं पर क्रोकोडाइल भी हैं। आगे पोइट बात करता है एपिलेप्टिक सेंट्स की, स्वीट ट्विस्टेड लाइफ्स की। हिस्टोरिकली एपिलेप्सी यानी कि जो एक डिसीज है जिसमें सीवियर सीजर्स आते हैं, माना जाता था कि एपिलेप्सी के जो पेशेंट हैं उन्हें भविष्यवाणियाँ वगैरह आती हैं, वो बहुत स्पिरिचुअल लोग होते हैं, इसीलिए उनकी पूजा होती थी। पोएट ऐसे सेंट्स की लाइफ को स्वीट एंड ट्विस्टेड बताता है क्योंकि वो काफ़ी दर्द का सामना करते थे, फिर भी पूजे जाते थे। पोएट आगे कहता है, even as I add I lose, decompose into my elements, into other names and form. Poet कहता है कि हम जीवन में बहुत सारी एक्सपीरियंसेस को ऐड करते जाते हैं, पर हम एक टाइम के बाद पास्ट के एक्सपीरियंसेस को भूलते भी जाते हैं। यहाँ पर पोइट कह रहा है कि ये एक प्रोसेस है नेचर के साइकिल की। हम जिस एलिमेंट से बनते हैं हम उन्हीं में डिकम्पोज हो जाते हैं और उन्हीं एलिमेंट से हम फिर से नई आइडेंटिटीज और फॉर्म ले लेते हैं और इससे साइकिल ऑफ लाइफ चलती रहती है। अब आगे पोइट कहता है past and passing, tenses without time. यहाँ पर पोइट कहता है कि हम अपनी लाइफ को, अपने एक्सपीरियंसेस को पास्ट, फ्यूचर और प्रेजेंट पे बांटते हैं, पर असल में दो ही कैटेगरी हैं, एक तो जो हो चुका है और एक जो अभी चल रहा है। इसका मतलब है कि जो हमारी लाइफ के इवेंट्स हैं वो कॉन्स्टेंटली प्रेजेंट से पास्ट बनते जाते हैं। पोइट कहता है कि हम भले ही अलग तरीके से डिवीज़न कर लें टाइम का, पास्ट, फ्यूचर, प्रेजेंट, पर असल में जो टाइम है वो डिविजिबल नहीं है। टाइम तो बिना बाउंड्री के है और हर वक्त चलता रहता है। फाइनली पोइट एक फाइनल इमेज के बारे में बात करता है। Caterpillar on a leaf, eating, being eaten, ये इमेज साइकिल ऑफ लाइफ को फिर से दर्शाती है कि कोई भी इंसान, कोई भी व्यक्ति, कोई भी जीव जंतु खुद कंज्यूम करता है और अंत में खुद ही कंज्यूम भी हो जाता है। लीफ पर एक कैटरपिलर बैठा है और वो कुछ खा रहा है और बाद में दूसरी इमेज में किसी ने उसे खा लिया। डेथ और चेंज दोनों इनएविटेबल हैं, यानी कि इन्हें अवॉइड नहीं किया जा सकता। इस पोएम में पोइट ने काफ़ी ब्यूटीफुली दिखाया है कि किस तरह से हम अपने पेरेंट्स के एग्स और सीड्स से मिलकर बनते हैं, एलिमेंट्स से बनकर बनते हैं, पर हमें बाद में कई सारी चीज़ें शेप करती हैं। मेमोरीज, एक्सपीरियंसेस, जो चीज़ें हम परचेस करते हैं या उन चीज़ों से हम मिलते हैं, हमें वो चीज़ें भी शेप करती हैं जिन्हें हम इवेंचुअली भूल जाते हैं और समय के साथ हम उन एलिमेंट्स में डिकम्पोज हो जाते हैं जिनसे हम बने हैं और नया रूप ले लेते हैं। तो यही थी समरी इस पोएम की। अगर आपको ये समरी पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपकी कोई क्वेरी है, सजेशन है, आप चाहते हैं कि मैं अगला वीडियो किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे बनाऊं, नॉवल पे, ड्रामा पे, पोएम पर या किसी और लिटरेचर से जुड़े टॉपिक पर, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you so much.